जय हिंद दोस्तों, मैं मोहम्मद मतीन MODERN.CLASSES के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, पर्यावरण यानी ENVIRONMENT का दूसरा पार्ट यानी दूसरा भाग लेकर आए हैं। अभी तक आप लोगों ने सिर्फ पर्यावरण का परिचय यानी पर्यावरण किसे कहते हैं और पर्यावरण से रिलेटेड अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर जो संरक्षण किया जाता है, जो संरक्षण दिया जाता है, उसके बारे में आपने पढ़ा है। अब आइए बात करते हैं जो पर्यावरण का जो अगला पार्ट है यानी जो अगला, अ, लेक्चर है उसे बोलते हैं जैव विविधता। यानी जैव विविधता बोले तो बायोडाइवर्सिटी यानी बायोडाइवर्सिटी। तो दोस्तों अब बात करते हैं जैव विविधता कहते किसे हैं। तो आप एक जरा वर्ड में समझिएगा दोस्तों, किसी इकोसिस्टम में सजीव प्राणियों की विविधता को जैव विविध-, जैव विविधता कहा जाता है। जैव विविधता का मतलब सिर्फ ऐसे समझिएगा जहाँ पर जीवों की विविधता पाई जाती हो और वो जीव चाहे कोई भी हो, चाहे वो पेड़ हो चाहे पौधे हो, यानी पेड़ पौधे या जीव जंतु कोई भी हो, उनमें ढेर सारी विविधता को ही हम बोलते हैं जैव विविधता। जैसे अगर बात करें किसी जंगल में तो ढेर सारे पेड़ पौधे होते हैं और ढेर सारे जीव जंतु होते हैं, तो वो क्या कहलाएगा, जैव विविधता कहलाएगा। अब दोस्तों बात समझिएगा, इसका मतलब अब ये समझ में आ गया कि इकोसिस्टम यानी एक परिस्थिति में, एक तंत्र में, एक पारिस्थितिकी तंत्र में एक ऐसी जगह हो जहाँ पर अत्यधिक पेड़ पौधे यानी ढेर किस्म के हर वैरायटी के पेड़ पौधे हों और वहीं पर ढेर सारे जीव जंतु, जहाँ पर खरगोश भी हो, बंदर भी हो, शेर भी हो, चीता भी हो, भालू भी हो, भैंसा भी हो, घोड़ा भी हो, मतलब ढेर सारे वैरायटी के जीव जंतु हों, उसे हम बोलते हैं जैव विविधता। बात करते हैं प्रारंभ में जैव विविधता शब्द को अंग्रेजी में बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी के रूप में सबसे पहले रेमंड एफ दासमैन ने दा, दासमैन ने इसको वर्ष 1968 में अपनी पुस्तक a different kind of country में दिया था। दोस्तों रेमंड एफ दासमैन जो थे पहले एक, अ, जो, अ, एक पर्यावरण के, अ, विधिवेत्ता थे, उन्होंने सबसे पहले इसका, इस वर्ड का यूज़ किया था। तो बायोडाइवर, बायोडाइवर्सिटी शब्द, शब्द का यूज़ नहीं करके बल्कि उन्होंने बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी शब्द का यूज़ किया था, क्योंकि उनको ये समझ में आ रहा था कि जीवों की विविधता है, ढेर सारी विविधता है, इस वजह से इसको ढेर सारी जीव, जीवों की विविधता के हिसाब से बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी शब्द का प्रयोग किए थे। उन्होंने इस, अ, शब्द का प्रयोग किस किताब में किया था? A different kind of country, यानी एक हर किस्म के जो, अ, देश हैं, अलग-अलग वैरायटी के देश हैं, उनमें एक किताब लिखें, उसके आधार पर उन्होंने उस शब्द का उपयोग किया। कब किया था? 1968 में। दोस्तों इस सब वर्ड को याद रखिएगा, 1968 में।
बाद में जैव विविधता का अंग्रेजी शब्द बायोडाइवर्सिटी के रूप में सबसे पहले डब्ल्यू जी रोसेन ने प्रयोग किया। अब दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि जैव विविधता शब्द का सबसे पहले प्रयोग यानी उपयोग या प्रयोग किसने किया था, तो उसका उनका नाम था डब्ल्यू जी रोसेन ने। डब्ल्यू जी रोसेन ने ये शब्द का प्रयोग किया था दोस्तों, ठीक है। अब दोस्तों बात समझिएगा, जैव विविधता के बारे में आप समझ में आ गया। अब जैव विविधता के लिए दो शर्तें हैं, वो शर्त कौन-कौन से हैं, यानी वो शर्तें कौन-कौन से हैं जिसके बारे में आपको बताना ज़रूरी है। देखिए दोस्तों बात समझिएगा, पहला क्या है, उच्च तापमान तथा अत्यधिक वर्षा। वर्षा वहीं पर होगा जहां पर अत्यधिक तापमान होगा। कहने का मतलब ये है कि अगर तापमान अधिक नहीं होगा तो बादल नहीं बनेगा, यानी एटमॉस्फेयर में वेपर नहीं बनेगा, वेपर नहीं बनेगा तो वो बादल नहीं बनेगा, बादल नहीं बनेगा तो वर्षा नहीं होगी। इसी वजह से आपको जहाँ कहीं भी आप सुनते होंगे, जैसे अगर बात करें उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव पर, तो क्या आपको लगता है ज़्यादा वर्षा होती होगी? यानी अगर पृथ्वी का ये उत्तरी क्षेत्र है और ये दक्षिणी क्षेत्र है, तो क्या आपको लगता है कि यहाँ बारिश होती होगी? नहीं, क्योंकि यहाँ गर्मी पड़ता ही नहीं, यहाँ पर गर्मी ही नहीं पड़ती तो बारिश कहाँ से होगी? तो दोस्तों उसी हिसाब से आप समझिएगा कि जहाँ पर अत्यधिक वर्षा होती है, यानी जहाँ पर अत्यधिक तापमान होता है वहीं पर अत्यधिक वर्षा होता है। वर्षा जब होगी तो क्या करेगा, वहाँ के जो बीज होंगे, जो अंकुर होंगे, वो सब अंकुर फूटेगा। अंकुर फूटेगा तो उससे क्या होगा, पौधे उगेंगे। पौधे उगेंगे तो वो क्या होंगे, ढेर सारे झाड़ी बनेंगे, पेड़ पौधे बनेंगे। जब पेड़ पौधे बनेंगे तो उनको खा, खाने के लिए शाकाहारी जीव जंतु जाएंगे। जब शाकाहारी जीव जंतु जाएंगे तो उन शाकाहारी जीव जंतुओं को खाने के लिए मांसाहारी जीव जंतु जाएंगे। जब मांसाहारी जीव जंतु जाएंगे तो उन सभी को एकत्रित समूह को हम क्या बोलेंगे, जैव विविधता। जैसे सपोज that अगर आप बात के लिए भारत की बात करें तो भारत में एक जगह है जिसको बोलते हैं पश्चिमी घाट। अभी एग्जाम्पल समझ लीजिए आप, जैसे पश्चिमी घाट है, अब आप बात समझिएगा, अब पश्चिमी घाट में क्या है, ये वाला जो क्षेत्र है हमेशा गर्म रहता है, तो गर्मी के कारण यहाँ पे सबसे अधिक वर्षा होती है। जब वर्षा अत्यधिक होगी तो क्या करेगा, आपने कभी सुना है कि अगर किसी मटर के बीज को आप फ्रिज में रख दीजिए, फ्रीजर में रख दीजिए, क्या उसमें से अंकुर निकलेगा? यानी उसके जो दाने हो गए, जो बीज निकलते हैं वो निकलेगा? नहीं निकलेगा। क्यों? क्योंकि वहाँ पर उसको ह्यूमिडिटी यानी गर्मी नहीं मिल पाएगी। तो जब ठंड और गर्म दोनों मिलेगा तब जाके वहाँ पर उसके अंकुर फूटेंगे। जब तक अंकुर नहीं फूटेंगे तब तक वो पेड़ मतलब वो शाख नहीं निकलेगा, शाख नहीं निकलेगा तो फिर उसके क्या बोलते हैं, पेड़ पौधे उगेंगे नहीं। दोस्तों इसी हिसाब से समझिएगा। अब बात करते हैं, मैंने कहा कि उच्च तापमान और अत्यधिक वर्षा। अब देखिए बात समझिएगा, हमारी पृथ्वी गोल है, सबको पता है। अब पृथ्वी का एक उत्तरी ध्रुव होता है, एक दक्षिणी ध्रुव होता है दोस्तों। तो जो भूमध्य रेखीय क्षेत्र है, ये वाला जो क्षेत्र है ये भूमध्य रेखीय क्षेत्र कहलाता है। तो भूमध्य रेखीय क्षेत्र पे सूर्य की किरणें सीधी पड़ती है। जब सूर्य की किरणें सीधी पड़ती है तो जाहिर सी बात है वहाँ अत्यधिक गर्मी होगी। जब अत्यधिक गर्मी होगी तो फिर क्या होगी, अत्यधिक वहाँ पे वर्षा होगी। क्योंकि गर्मी होगी तो वाटर वेपर बनेगा, यानी पानी वहाँ की जो जल होगा क्या करेगा, वो वेपर बनाएगा। वेपर बनाएगा तो क्या करेगा, वो बादल बनेगा। जब बादल बनेगा तो सारे बादल आपस में टकराएंगे, आपस में टकराएंगे तो क्या होगा, वर्षा होगी। ठीक है।
अब बात समझिएगा, भूमध्य रेखा के 10 अंश उत्तरी अक्षांश तथा 10 दस अंश दक्षिणी अक्षांश को, यानी 10 अंश उत्तरी अक्षांश 10 अंश दक्षिणी अक्षांश को क्या बोला जाता है? उष्णकटिबंधीय वर्षा वन वाला क्षेत्र बोला जाता है, यानी उष्णकटिबंधीय क्षेत्र बोला जाता है दोस्तों। तो अगर पूछा जाए पृथ्वी में सबसे अधिक वर्षा कहाँ पर होती है, तो उष्णकटिबंधीय वर्षा वन या भूमध्य रेखीय क्षेत्र पर या विषुवत रेखीय क्षेत्र पर, ठीक है। इस तरीके से प्रश्न आता है कभी-कभी। लेकिन जब कभी पूछा जाए कि पूरे पृथ्वी पर, पूरे पृथ्वी पर या विश्व में सबसे अधिक जैव विविधता कहाँ पाई जाती है, तो उसको यहाँ पर नाम लिखा जाता है उष्णकटिबंधीय वर्षा वन। ये ऑप्शन में आता है तो इसको हम टिक मार्क कर देते हैं। अगर जगह का नाम नहीं लिखा है, देश का नाम नहीं लिखा है, तो हम इसी को टिक मार्क कर देते हैं और ये लिखा रहता है उष्णकटिबंधीय वर्षा वन। दोस्तों आप ऐसे समझिएगा कि सबसे अत्यधिक जहाँ गर्मी पड़ेगी वहीं सबसे अधिक वर्षा होगी, जहाँ पर वर्षा सबसे अधिक होगी तो वहाँ पर क्या होगी, ढेर सारे जीव जंतु उत्पन्न होंगे, यानी पेड़ पौधे उत्पन्न होंगे। पेड़ पौधों को खाने के लिए शाकाहारी जंतु जाएंगे, शाकाहारी जंतुओं को खान, जाने के, खाने के लिए मांसाहारी जंतु जाएंगे। जब मांसाहारी जंतु जाएंगे तो उन सभी के समूह को हम क्या बोलेंगे, जीवों की विविधता, यानी जैव विविधता। अब देखिए दोस्तों, अब यहाँ पे हमने इंडिकेट किया है निम्न तापमान कम वर्षा, यानी सबसे कम तापमान, यानी यहाँ पर आपको कभी आपने सुना है कि यहाँ पे प्लस चालीस डिग्री या पैंतालीस डिग्री तापमान होता है उत्तरी ध्रुव पर? अगर आप कनाडा की बात कर लीजिए, अमेरिका की बात कर लीजिए, क्या आपको लगता है कि वहाँ पर कभी चालीस या पैंतालीस डिग्री टेम्परेचर पहुँचता होगा? दोस्तों कभी नहीं पहुँचता। क्यों? क्योंकि उत्तरी ध्रुव पर है, वहाँ पे ऑलरेडी सूर्य की किरणें तिरछी पड़ती हैं। वही हाल दक्षिणी ध्रुव पर भी है, यहाँ पर भी सूर्य की किरणें तिरछी पड़ती है, इस वजह से यहाँ पर वर्षा नहीं होती है, क्योंकि गर्मी ही नहीं पड़ेगी तो वर्षा कहाँ से होगी। अब बात समझिएगा, यानी निम्न तापमान कम वर्षा, और नीचे देखिए निम्न तापमान कम वर्षा, उच्च तापमान अधिक वर्षा, यानी अधिक तापमान अधिक वर्षा। कभी-कभी प्रश्न पूछा जाता है दोस्तों कि जैव विविधता बढ़ती है, जैव विविधता बढ़ती है ध्रुवों की ओर चलने पर या भूमध्यरेखीय क्षेत्र में बढ़ने पर या विषुवत रेखीय क्षेत्र में चलने पर। तो जाहिर सी बात है जब आप यहाँ से यहाँ चलेंगे तो आपको क्या मिलेगा, जैव विविधता धीरे धीरे अधिक मिलती जाएगी, जैव विविधता अधिक मिलेगी। और वहीं अगर इस, पूछा जाए उत्तरी ध्रुव से दक्षिणी ध्रुव में जब जाने पर आपको सबसे अधिक जैव विविधता कहाँ मिलेगी, तो कहाँ मिलेगा सबसे अधिक जैव विविधता दोस्तों, उष्णकटिबंधीय क्षेत्रीय वर्षा वन में। ऐसे समझिएगा आप। देखिए दोस्तों, इसको समझ लेंगे तो आपको जैव विविधता समझ में आ जाएगा। मैंने कहा निम्न तापमान कम वर्षा, निम्न तापमान कम वर्षा, उच्च तापमान अधिक वर्षा, यानी सबसे अधिक गर्मी जहां पड़ेगी वहां सबसे अधिक वर्षा होगी, जहां सबसे अधिक वर्षा होगी वहां सबसे अधिक पेड़ पौधे उगेंगे, जहां सबसे अधिक पेड़ पौधे उगे होंगे वहां पे जीव जंतु पशु पक्षी जाएंगे और उन पशुओं को खाने के लिए, उन शाकाहारी पशुओं को खाने के लिए मांसाहारी जीव जाएंगे। उन मांसाहारी जब जीव जाएंगे तो वहाँ पर ढेर सारे जीव जंतु उत्पन्न हो जाएंगे और इसी को बोलेंगे जैव विविधता।
अब ये बात आप समझ लीजिएगा। अब आइए बात करते हैं हॉट स्पॉट यानी उष्ण स्थल किसे कहते हैं। दोस्तों हॉट स्पॉट कोई अलग से शब्द नहीं है, बात समझिएगा। जैसे जैव विविधता के केंद्र को हॉट स्पॉट कहा जाता है। हॉट स्पॉट शब्द का प्रयोग नॉर्मन मायर्स ने सर उन्नीस सौ अट्ठासी में किया था। जैव विविधता का जो मुख्य केंद्र होता है दोस्तों, जैसे होता क्या है मैं बता दूं आपको। जैसे मान लिया अगर कहा जाए, मान लिया अगर हम क्या, आपको लगता है खाली यही 10 डिग्री दक्षिणी और 10 डिग्री उत्तरी अक्षांश में ही आपको जैव विविधता मिलेगी, जैव विविधता मिलेगा? नहीं दोस्तों, उसके नीचे भी मिलेगा। अगर आप ये देखेंगे तो यहाँ भी मिलेगा, यहाँ भी मिलेगा, यहाँ भी, यहाँ भी, लेकिन कम मिलेगा। क्या मिलेगा? कम मिलेगा। तो उसी तरीके से जब यहाँ बिल्कुल बीच में जाते हैं, हम बिल्कुल बीच में जाते हैं तो ये क्या कहलाएगा? हॉट स्पॉट, यानी जैव विविधता का वह स्थल जहाँ पर सबसे अधिक जीवों की विविधता पाई जाती है उसे हम बोलते हैं उष्ण स्थल यानी हॉट स्पॉट। वो ऐसे ही समझिएगा। हॉट स्पॉट शब्द का प्रयोग नॉर्मन मायर्स ने वर्ष उन्नीस सौ अट्ठासी ईस्वी में किया था। इनका नाम याद रखिएगा, हॉट स्पॉट शब्द का सबसे पहले प्रयोग नॉर्मन मायर्स ने किया था। अब दोस्तों बात करते हैं भारत में हॉट स्पॉट के कौन-कौन से क्षेत्र हैं। तो देखिए दोस्तों बात समझिएगा, ये आपका है पश्चिमी घाट, ये वाला क्या है, ये पश्चिमी घाट है, ये है पूर्वी घाट। अब आपको पता है ये जो भूमध्य रेखा है वो कहाँ पर है, इसी पे नीचे है भूमध्य रेखा। तो यानी कि कहने का मतलब ये है कि भूमध्य रेखा के जस्ट ऊपर अगर हम जाएंगे, हमने बताया 10 डिग्री उत्तरी में, आपको पता है ये आठ, हाँ, हमारा जो भारत की जो दक्षिणी सीमा है वो है 8 डिग्री 4 मिनट, यानी 8 अंश 4 मिनट है। यानी इसके ऊपर भी गर्मी मिलेगी आपको, जब यहाँ गर्मी मिलेगी तो यहाँ भी मिलेगी, थोड़ा थोड़ा बढ़ता चला जाएगा। तो दोस्तों जब यहाँ गर्मी बढ़ेगी तो जाहिर सी बात है यहाँ पर वेपर बनेगा ज़्यादा, यानी भाप बनेगा ज़्यादा, वेपर बनेगा, वेपर क्या बनाएगी, बादल, बादल बनाएगा तो बादल क्या करेंगे, आपस में टकराएंगे, आपस में टकराएंगे तो क्या करेंगे, वर्षा करेंगे। तो दोस्तों उसी हिसाब समझिएगा कि अगर पूछा जाए कि भारत में सबसे अधिक जैव विविधता कहाँ पाई जाती है तो कहाँ पाया जाएगा, पश्चिमी घाट में। इसे कहा जाता है पश्चिमी घाट, इसी, इसी को कहा जाता है सह्याद्री। अब दोस्तों बात समझिएगा, तो सबसे अधिक जैव विविधता कहाँ पाई जाएगी, पश्चिमी घाट में। उसके बाद दूसरे नंबर पे क्या आ जाएगा, पूर्वी हिमालय। दोस्तों ये पूर्वी हिमालय में सबसे अधिक जैव विविधता क्यों पाई जाती है, क्योंकि एक तो सबसे बड़ी बात यह है कि यहाँ पर जो गर्म स्थल, ये भी गर्म स्थल में आएगा ही आएगा। क्यों आएगा, क्योंकि दोस्तों ये भी भूमध्य रेखा से करीब में है, तो जाहिर सी बात है गर्मी। और दूसरी बात, जितने भी बादल होते हैं वो जाके यहाँ पर मेघालय में तीन पहाड़ियाँ हैं, गारो खासी जयंतिया, उन तीनों पहाड़ियों से टकराता है। वहाँ का देखिए स्ट्रक्चर कुछ ऐसा है, ऐसा है। तो जब बादल ऐसे जाता है तो या तो यहाँ बारिश करेगा, जब नहीं कर पाएगी तो बारिश को तो ये यहाँ पर जाकर टकराएगी। तो यानी कहने का मतलब इन पहाड़ियों से टकराते टकराते वो कहीं ना कहीं जाके इसी में वर्षा करने लगती है, वो बारिश बारिश होने लगती है। तो इसी वजह से यहाँ पर गर्मी भी पड़ती है और अत्यधिक वर्षा भी होती है। जब वर्षा होगी तो क्या होगी, यहाँ पे ढेर सारे पेड़ पौधे उगेंगे, ढेर सारे जीव जंतु आएंगे, उसी को बोला जाता है जैव विविधता। देखा जाए तो सुंदरवन, यहाँ पर जो सुंदरवन है यहाँ पर भी ढेर सारे जीव जंतु उत्पन्न होते हैं, इसी वजह से इसको भी जैव विविधता की दृष्टि से देखा जाता, जाता है।
अब दोस्तों बात समझिएगा, पूर्वी हिमालय, पूर्वी हिमालय हो गया, अंडमान निकोबार, पूर्वी हिमालय में आपका पश्चिमी घाट यानी सुंदरवन का क्षेत्र भी आता है। अंडमान निकोबार द्वीप समूह, देखिए दोस्तों ये है अंडमान निकोबार द्वीप समूह। अब बात समझिएगा, यह भी कहीं ना कहीं भूमध्य रेखा के करीब में है, इस वजह से गर्मी सबसे अधिक पड़ती है, गर्मी पड़ने के कारण इसमें यहाँ पर सबसे अधिक वर्षा होती है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर देखिए ये लक्षद्वीप है, लक्षद्वीप समूह है। इन सभी समूहों को हम क्या बोलते हैं, यानी छोटे छोटे द्वीपों के समूह को हम बोलते हैं लक्षद्वीप समूह, जैसे अंडमान निकोबार द्वीप समूह, ठीक है। तो अब यहाँ पर भी क्या होता है कि ये भी भूमध्य रेखा के करीब में यानी गर्म वाला स्थल है, यहाँ पर भी सबसे अधिक गर्मी पड़ती है, सबसे अधिक गर्मी पड़ने के बाद सबसे अधिक वर्षा भी होती है। जब बारिश होगी तो क्या होगा यहाँ पे, तो यहाँ पर जीवों की उत्पत्ति होगी, जीवों की उत्पत्ति होगी तो यानी कि वहाँ पर भी जैव विविधता पाई जाएगी। अब बात करते हैं लक्षद्वीप, ये लक्षद्वीप हो गया। अब बात करते हैं शांत घाट, शांत घाटी केरल। दोस्तों अभी हमने बताया आपको कि शांत घाटी केरल का जो क्षेत्र है इसी को शांत घाटी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि अगर बात करें सबसे नंबर वन पे, अगर पहले नंबर पे अगर बात करें सबसे अधिक जैव विविधता कहाँ पाई जाएगी तो पश्चिमी घाट, दूसरे नंबर पर पूर्वी हिमालय, तीसरे नंबर पर अंडमान निकोबार, चौथे नंबर पर लक्षद्वीप, पांचवें नंबर की बात करें तो शांत घाटी। लेकिन शांत घाटी क्यों कहा जाता है दोस्तों, याद रखिएगा यहाँ पर क्या है कि एक तो समुद्र के किनारे हैं तो जाहिर सी बात है यहाँ का एटमॉस्फेयर यानी गर्म और ठंडा दोनों हैं, इस वजह से यहाँ पर ढेर सारे झाड़ियाँ, ढेर सारे पेड़ पौधे उग जाते हैं और यहाँ पर एक वृक्ष उगता है जिसको, जिसे, जिस पर लताएं घेर लेती है और उसके अंदर सूर्य के प्रकाश भी नहीं पहुँच पाता है और अंदर जाने पर बहुत ज़्यादा शांत महसूस होती है, इस वजह से इसे शांत घाटी भी कहा जाता है। तो दोस्तों ये शांत घाटी केरल में है। सुंदरवन यानी उसके बाद सबसे अधिक अगर बात करें जैव विविधता कहाँ पाई जाएगी तो कहाँ पर, सुंदरवन में। तो दोस्तों अब ये बात समझिएगा, अब देखिएगा दोस्तों 22 मई को जैव विविधता दिवस मनाया जाता है, यानी हर प्रत्येक 22 मई को जैव विविधता दिवस मनाया जाता है। यूएनओ द्वारा जैव विविधता दशक 2011 से 20 तक मनाया जा रहा है, यानी ये जो दशक चल रहा है अभी 31 दिसंबर तक, ये समझिएगा कि अभी हम लोग जैव विविधता दशक मनाया जा रहा है, यानी मना रहे हैं हम लोग। कब से कब तक? 2011 से लेकर 2020 तक। किसके कहने पर? यूएनओ के कहने पर, यानी यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन के कहने पर हम लोग 2011 से लेकर 2020 तक, यानी ये जो ईस्वी चल रही है इस यहाँ तक हम लोग क्या मना रहे हैं? जैव विविधता दशक मना रहे हैं। दोस्तों बात करते हैं जैव विविधता के लिए संकट, क्या क्या संकट है, क्यों हमारा जैव विविधता को मतलब जैव विविधता नष्ट हो रहा है। बात करते हैं दोस्तों प्राकृतिक आवास का नष्ट होना। प्राकृतिक आवास किसे कहते हैं दोस्तों? प्राकृतिक आवास का मतलब होता है पेड़ पौधे। जब पेड़ पौधे नष्ट हो जाएंगे तो वहाँ पर चिड़िया नहीं आएंगे, उसे वहाँ पर जीव जंतु नहीं आएंगे, जीव जंतु नहीं आएंगे तो जैव विविधता कहलाएगा? नहीं कहलाएगा।
ग्लोबल वार्मिंग, ग्लोबल वार्मिंग का मतलब होता है वैश्विक उष्मायन, यानी कि अत्यधिक गर्मी। दोस्तों कार्बन डाइऑक्साइड का निरंतर प्रयोग हो रहा है, उपयोग हो रहा है, यानी उत्सर्जित हो रहा है, और क्या होगा उससे हमारे एटमॉस्फेयर क्या है, गर्म हो रहा है। गर्म होने का कारण क्या होता है कि जीव जंतु पेड़ पौधों के ऊपर असर पड़ता है, जिससे क्या होगा, जैव विविधता नष्ट हो रही है। अब बात करते हैं विदेशी प्रजातियों का आक्रमण। दोस्तों विदेशी प्रजातियों का आक्रमण का मतलब क्या है? यहाँ पर इसका मतलब ये है कि जब हम कोई बाहरी पौधा यानी विदेशी पौधा ला के लगा देते हैं अपने देशी पौधे के सामने, वो क्या करते हैं, उर्वरा शक्ति को कम कर देती है। जब कम कर देती है तो क्या होगा, यहाँ पर अपने देसी जो पेड़ पेड़ पौधे हैं वो सब उग नहीं पाएंगे। उग नहीं पाएंगे तो वो क्या करेगा, वो धीरे धीरे वहाँ की भूमि उर्वर अनु अनुर्वर हो जाएगी। अनुर्वर होते होते क्या करेगी, वहाँ की भूमि नष्ट हो जाएगी और जैव विविधता को हानि पहुँचेगी। नागरीकरण एवं औद्योगिकरण। दोस्तों इसका मतलब सिंपल से आप समझ सकते हैं, नागरीकरण एवं औद्योगिकरण यानी नगरों को बसाने के चक्कर में हम लोग क्या करते हैं, सभी जैव विविधता की दृष्टि से जितने पेड़ पौधे सबको काट दे रहे हैं। जब काट देंगे तो जीव जंतु कहाँ भाग जा रहे हैं, सब शहरों में भाग जाएंगे। आपने देखा होगा कि आजकल बंदर हमारे आसपास बहुत ज़्यादा रहते हैं। क्यों रहते हैं दोस्तों? क्योंकि वो हम लोगों की देन है। हम लोग क्या करते हैं, फैक्ट्री स्टेब्लिश करने के चक्कर में हम लोग क्या करते हैं, उनके जो रहने के स्थान हैं, जो वास स्थान है, उसको हम नष्ट कर दे रहे हैं। नष्ट करेंगे तो बेचारे जाएंगे कहाँ, वो आएंगे हमारे पास ही। तो इसी वजह से हमारे छत पर, हमारे बालकनी में वो सब टहलते रहते हैं। अब बात करते हैं निर्वनीकरण यानी पेड़ों की कटाई। पेड़ों की कटाई से हमारे जैव विविधता को सबसे अधिक हानि पहुंच रही है दोस्तों। अगर पेड़ ही रहेंगे तो वहाँ पर जीव जंतु पशु पक्षी जाएंगे, उनको खाने के लिए फिर वही जो कहानी हम रच रहे हैं उसी कहानी के बारे में कुछ बता रहे हैं, तो आप समझिएगा। अब दोस्तों बात करते हैं जैव विविधता का संरक्षण कैसे किया जाता है। जैव विविधता का संरक्षण कैसे किया जाता है, तो दो पद्धति है दोस्तों, इन सीटू पद्धति यानी स्वस्थान पद्धति, एक्स सीटू पद्धति यानी बाह्य स्थान पद्धति। दोस्तों इन सीटू पद्धति यानी पेड़ पौधों को वहीं पर संरक्षण प्रदान किया जाता है। दोस्तों इन सीटू पद्धति स्वस्थान पद्धति के मतलब यही होता है कि यानी जितने भी पेड़ पौधे हैं जब वो खराब हो जाते हैं यानी वो रुग्णगत यानी बीमार हो जाते हैं, उनमें जब कोई रोग लग जाता है तो हम क्या करते हैं, उनको उनके चार दस पता चला कि पंद्रह पेड़ हैं। अब पंद्रह पेड़ को हम क्या करेंगे यार कि लग रहा है ये पेड़ बचेंगे नहीं, ये जल्दी ये चले जाएंगे या उखड़ जाएगा, या तो फिर ऐसा ना हो कि कहीं बीमार हो कि ये एकदम सूख जाए, तो हम क्या करते हैं, एक घेरा बना देते हैं। उसी घेरे के अंतर्गत नाइट्रोजन और कुछ जो केमिकल होता है उस पर उसका बौछार करते हैं, जिससे उसके जो है आगे चल के वो ठीक हो जाता है, वही पेड़ पौधा फिर से हरा भरा हो जाता है। यानी कि पेड़ों को वहीं पर, पौधों को वहीं पर उसको स्थान में उसका संरक्षण किया जाता है, उसे बोला जाता है स्वस्थान पद्धति। एक्स सीटू पद्धति क्या है? बाह्य स्थान पद्धति, यानी पेड़ पौधों को वहीं पेड़ पौधों को उखाड़ कर दूसरे स्थान पर ले जाकर संरक्षण प्रदान किया जाता है। अगर पता चल गया ये पेड़ पौधा गड़बड़ है यानी पेड़ पेड़ पौधे में रोग लग गया है तो उसको उखाड़ कर वहाँ से ले जाया जाता है, एक जगह बनाया जाता है जिसको हम रिजर्व बोलते हैं, यानी पौधों का रिजर्व क्षेत्र बोलते हैं। वहाँ पर ले जाकर उसको डाल दिया, यानी गाड़ दिया जाता है। गाड़ने के बाद वहाँ पर आ, कुछ जो उसके उपयोग होते हैं यानी जो प्रयोग होते हैं वो किया जाता है उस पर, और उसके बाद उसको ठीक किया जाता है। इससे हमारे पेड़ पौधे बचे रहेंगे तो आने वाले डेज में जब भी हमें कभी ग्लोबल वार्मिंग बढ़ती जाएगी तो हमारे पेड़ पौधे रहेंगे तो हमें क्या होगा, कभी गर्मी न लगेगी और कभी तो हमको ऑक्सीजन कमी नहीं होगी।
दोस्तों, जलीय जैव विविधता क्या है? जलीय जैव विविधता यानी भारतीय सामुद्रिक विज्ञान संस्थान के अनुसार भारत में प्रवाल भित्ति वाले चार प्रमुख क्षेत्र। प्रवाल भित्ति ये क्या होता है दोस्तों? ये मूंगे की भित्ति होती है, मूंगे का, मूंगा एक होता है जो जो जल में पाया जाता है, जिससे क्या करता है वो हमेशा समुद्र किनारे जो स्थल होता है वहाँ पर अपना निवास स्थान, या जब सड़ जाते हैं मतलब मर जाते हैं तो क्या करता है जल, यानी जब उसके, जब लहर आती है समुद्र में तो वो क्या करती है, वो उनको किनारे ले जाती हैं, धीरे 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 वो क्या करते हैं, एकत्रित हो जाते हैं। जब एकत्रित हो जाते हैं तो वो ठोस स्थान ले लेता है और वहाँ पर ढेर सारे जीव जंतु यानी ढेर सारे पेड़ पौधे उगाते हैं। जब उगाते हैं तो वहाँ पर भी ढेर सारे पशु पक्षी पहुँचने लगते हैं, वहाँ पर भी एक जैव विविधता बन जाती है। दोस्तों, ऐसे क्षेत्र कहाँ पर हैं, कितने हैं? अंडमान निकोबार द्वीप समूह आप देख ही रहे हैं, ये वाला क्षेत्र क्या कहलाएगा? ये अगर देखा जाए तो ये प्रवाल भित्ति वाले प्रमुख विविध जैव विविधता वाले क्षेत्र कहलाएंगे। दूसरे नंबर पर है यानी लक्षद्वीप, तीसरे नंबर पर है कच्छ की खाड़ी जैसा कि आप देख रहे हैं, चौथे नंबर पर है मन्नार की खाड़ी जैसा कि आप देख रहे हैं। तो दोस्तों ये सब हो गया हमारे जैव विविधता के बारे में। अब याद रखिएगा दोस्तों, जैव विविधता में कहीं भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, जिस हिसाब से हमने बता दिया है। इसलिए दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए thank thank you so much, धन्यवाद। और इसी इसी तरीके से हमारे साथ आप बने रहिएगा, अगले वीडियो का इंतजार कीजिए। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।